Ferroelectric material. तो बच्चों Ferroelectric Material वो मटेरियल होते हैं जिनमें एक तो स्पॉन्टेनियस पोलराइजेशन एग्जिस्ट करती है, स्पॉन्टेनियस पोलराइजेशन ठीक है, एग्जिस्ट करती है। कहने का मतलब ये है कि इवन अगर इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो है तो भी पोलराइजेशन से मे बी नॉन ज़ीरो, तब भी पोलराइजेशन एग्जिस्ट कर सकती है। तीस-, दूसरी चीज़ होती है कि इनमें जो पोलराइजेशन है, ठीक है, it can, मतलब spontaneous polarization can be reversed by external electric field. तो एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण के द्वारा इसको रिवर्स भी किया जा सकता है, ठीक है। तो, अ, आप समझ गए Ferroelectric Material क्या होते हैं। तो बच्चों देखो एक चीज़ समझनी है कि एक तो आप अभी आप पढ़ रहे हो फेरो इलेक्ट्रिक, ठीक है, आपने इसके पहले डायइलेक्ट्रिक पढ़ा था, है ना, आप पुराने लेक्चर्स भी जरूर देखना डायइलेक्ट्रिक। तो फेरो इलेक्ट्रिक और डायइलेक्ट्रिक में सबसे मेन डिफरेंस ये होता है कि Ferroelectric Material में ना, ठीक है, पोलराइजेशन एग्जिस्ट कर सकता है, ठीक है, जब इलेक्ट्रिक फील्ड ना हो। बट डायइलेक्ट्रिक में अगर इलेक्ट्रिक फील्ड को जीरो कर दो तो पोलराइजेशन भी जीरो हो जाता है, बट इसमें ऐसा नहीं है, इसमें पोलराइजेशन एग्जिस्ट कर सकता है even when the electric field is zero. तो यही एक्चुअली में फेरो इलेक्ट्रिक और डायइलेक्ट्रिक में मेजर डिफरेंस होते हैं, ठीक है। अब इसका जो Hysteresis Loop है इसको मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। देखिए क्या होता है, आप जैसे ये जो लूप देख रहे हैं ना, ये लूप जो आपको दिख रहा है यही Hysteresis Loop है, है ना, यही है Hysteresis Loop. अब देखिए आप अगर इसमें देखेंगे तो ये, अ, बेसिकली जब आप फर्स्ट टाइम करेंगे, अ, प-, है ना, तो हो सकता है ये यहाँ से स्टार्ट होगा ऐसे, ठीक है, इस तरह से जाएगा, ठीक है, it will go something like this, ठीक है। तो फर्स्ट टाइम में तो ये कुछ ऐसे जाएगा। तो जब हम इलेक्ट्रिक फील्ड इंक्रीज करते हैं, ठीक है, जब हम इलेक्ट्रिक फील्ड इंक्रीज करते हैं तो जो पोलराइजेशन वेक्टर होता है, मतलब number of induced dipoles per unit volume जो होता है वो इंक्रीज होते हैं, ठीक है। आप देखोगे कि एक समय आएगा कि हम कितना भी इलेक्ट्रिक फील्ड क्यों ना अप्लाई कर दें, ठीक है, एक पर्टिकुलर पोलराइजेशन के आगे वो नहीं जाता, मतलब पोलराइजेशन सैचुरेट हो जाता है। तो आप देखोगे कि एक डेफिनेट पोलराइजेशन की वैल्यू है, मतलब एक मैक्सिमम पॉसिबल पोलराइजेशन है, उससे ज़्यादा पोलराइजेशन नहीं होता है, ठीक है, कितना भी इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई कर दिया जाए। इस पोलराइजेशन को कहते हैं सैचुरेशन पोलराइजेशन। एक बार ध्यान से लीजिए, इसे कहते हैं सैचुरेशन पोलराइजेशन, मतलब maximum, it is the maximum possible value, it is a maximum amount of polarization that can be induced in the material, ठीक है, That can be induced in the material by applying the external electric field, ठीक है। एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड को अप्लाई करने पर जो मैक्सिमम पोलराइजेशन हम जो अचीव कर सकते हैं मटेरियल में उसे बोलते हैं। अब जब हम इलेक्ट्रिक फील्ड को रिड्यूस करते हैं तो आप देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड रिड्यूस होने से पोलराइजेशन भी रिड्यूस हो रहा है, बट आप देखेंगे कि जब इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो हो जाता है, है ना, उस समय पर पोलराइजेशन ज़ीरो नहीं हुआ है, है ना। तो इस पोलराइजेशन को जो यहाँ पर बचा हुआ है, बच गया है, है ना, इस पोलराइजेशन को कहते हैं रिमे remnant polarisation, remnant polarisation, remnant polarisation, ठीक है। जब हम इलेक्ट्रिक फील्ड को ज़ीरो कर देते हैं तो जो पोलराइजेशन बच जाता है उसे रेमिनेंट पोलराइजेशन कहते हैं, वो यहाँ पर लिखा भी हुआ है, ठीक है। So that is the remnant polarisation. अगर हमें अब इस पोलराइजेशन को ख़त्म करना है तो हमें रिवर्स में इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करना पड़ता है, ठीक है। तो आप देखोगे जब हमने रिवर्स इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई कर दिया है तब पोलराइजेशन कहीं जाके ज़ीरो हुआ है। फिर हम जब इसको पीछे की तरफ इंक्रीज़ करते हैं तो फिर से एक पॉइंट पर सैचुरेट हो जाता है, मतलब उससे ज़्यादा रिवर्स पोलराइजेशन नहीं होगा। और हम जैसे जैसे ही रिवर्स इलेक्ट्रिक फील्ड को कम करते हैं तो एक समय ऐसा आएगा जब इलेक्ट्रिक फील्ड तो ज़ीरो हो जाएगा बट पोलराइजेशन जो है वो ज़ीरो नहीं होगा और पोलराइजेशन अपोजिट डायरेक्शन में हो जाएगा। फिर अगर हमें इस पोलराइजेशन को ज़ीरो करना है तो हमें इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करना पड़ेगा। इस इलेक्ट्रिक फील्ड को कहते हैं कोरिसिव इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है। तो इसे लिख देते हैं इलेक्ट्रिक, इसे कहते हैं इलेक्ट्रिक कोर्सिविटी, ठीक है, इसे कहते हैं इलेक्ट्रिक कोर्सिविटी, ठीक है। वो इलेक्ट्रिक फील्ड जो हमें अप्लाई करना पड़ता है पोलराइजेशन को ज़ीरो करने के लिए, that is called electric coercivity, ठीक है। तो I hope so कि आप समझ गए होंगे कि सेम चीज़ हमारे पास फेरोमैग्नेटिक मटेरियल में भी होती है, ठीक है। In the same thing happens, इसीलिए इनके जो नाम है ना काफ़ी सिमिलर।